हम बात कर लेते हैं blood group के बारे में, कौन सा blood group किसको ब्लड दे सकता है। Let's start. जो ए प्लस वाला है ए प्लस और ए बी प्लस वाले को देगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ए माइनस, तो ए माइनस वाला जो होता है प्लस माइनस दोनों को देता है, तो ये A plus, A minus, A B plus और ए बी माइनस को ब्लड देगा। बी प्लस की बात करें तो बी प्लस बी प्लस को देगा और ए बी प्लस को देगा, क्योंकि प्लस वाला सिर्फ प्लस को ही देता है और जो माइनस वाला होता है प्लस माइनस दोनों को देता है। अब बात कर लेते हैं बी माइनस, तो बी माइनस को भी देगा, बी प्लस को, ए बी प्लस और ए बी माइनस दोनों को ब्लड देगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ओ प्लस, तो ओ प्लस वाला ओ प्लस को देगा और A A plus, B plus और ए बी प्लस वाले को देगा। प्लस वाला सिर्फ प्लस को ही देगा। अब बात कर लेते हैं माइनस, तो माइनस वाला जो है प्लस और माइनस दोनों को देगा, ओ प्लस माइनस प्लस सबको देगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ए बी प्लस, जो ए बी प्लस है सिर्फ प्लस वालों को देगा, तो देख सकते हैं हम ए बी प्लस को ही दिया है इसने। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ए बी माइनस, जो माइनस वाला है प्लस माइनस दोनों को देगा, तो बात कर लेते हैं ए बी प्लस और ए बी माइनस दोनों।